Hello everyone, welcome back to channel Dinesh sir. इस वीडियो में बात करेंगे MHT-CET की एग्जाम्स के लिए आई हुई नई नोटिस के बारे में। बहुत से बच्चों ने दस फरवरी, 10 फरवरी से ही जो है रजिस्ट्रेशन करना शुरू कर दिया था इस एग्जाम को लेके। जैसे कि आप जानते हैं कि महाराष्ट्र की होने वाली जो ये MHT-CET exam engineering pharmacy agriculture वाली, ये जो है ये 11 जून से होने वाली है। ओके, तो ये जो एग्ज़ाम है, अगर आपने इस एग्ज़ाम के लिए अप्लाई नहीं किया है तो इसकी जो लास्ट डेट थी थर्टी फर्स्ट मार्च थी, जो निकल चुकी है। लेकिन जो सी टी सेल है उनकी तरफ से डेट को एक्सटेंड कर दिया गया एक नए नोटिस के जरिए। और अब अगर आपने जो है MHT-CET के लिए अप्लाई नहीं किया होगा तो आपके लिए एक सुनहरा मौका फिर से, भाई मौका हाथ से जाने ना दें। ओके, अब 15 अप्रैल तक, ये पिछले वीडियो में भी मैंने बताया था पिछले वीडियो में कि 15 अप्रैल तक आप जो है, यहां पर बता दूं 15 अप्रैल यहां दिख रहा है, 15 अप्रैल तक रात के 12 बजे के पहले तक आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इतना रुकने की जरूरत नहीं है। आज सेकेंड अप्रैल है, आप आज या कल 2-3 दिन के अंदर आप अपना फॉर्म फिलिंग कर लें और इसी साल एग्जाम देके आगे बढ़े, नहीं तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आपने 15 अप्रैल तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो क्या होगा? देखो 15 अप्रैल तक अगर आप रजिस्ट्रेशन करते हैं तो आपको कोई लेट फीस नहीं लगने वाला, विदाउट लेट फीस है। अगर आपने 15 अप्रैल तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो उसके बाद भी आपको एक लास्ट चांस दिया जाएगा 16 अप्रैल से लेकर 23 अप्रैल तक, बट यहां पर आपको लेट फीस भरना पड़ेगा 500 रुपए का। 500 रुपीस का लेट फीस भर के आप 16 के बाद भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, बट 23 के बाद आपको फिर से कोई चांस नहीं मिलेगा। ओके, 23 अप्रैल लेट फीस के साथ लास्ट डेट है, बट क्यों लेट फीस देना, 15 अप्रैल के पहले ही रजिस्ट्रेशन कर लो। MHT-CET की एग्जाम जो है 11 जून से लेके ओके पूरे 2 हफ्ते तक चलने वाली है। वो एग्जाम सेशन वाइज होगी, शिफ्ट वाइज होगी। तो अगर आपने फॉर्म नहीं भरा है तो जरूर भरें। ओके, ऑल द बेस्ट आप सभी को। और चैनल पर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो लाइक करो, अपने दोस्तों में शेयर जरूर करना।